अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, Chicken Nuggets अब हुआ पुराना। आप मेरे इस तरीके से Beef Nuggets बनाएं जो कि बहुत ही टेस्टी बनते हैं। इसे आप दावत में स्टार्टर के तौर पर बना सकते हैं और वैसे भी आप इसे घर में बनाकर खाएं एज ए स्नैक। बहुत ही टेस्टी बनते हैं, बहुत ही क्रिस्पी होते हैं और बनाना भी बहुत आसान है। चलिए मैं आपको इसका बनाने का तरीका बताती हूँ। आधा किलो कीमा ले लेंगे और बारीक पिसाना है कीमे को और उसे धोकर साफ़ करके हमने एक कढ़ाई में डाल देना है। साथ में इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक, एक चम्मच लहसुन पेस्ट, एक चम्मच अदरक पेस्ट और चार हरी मिर्चों को बारीक कट करके डाल देना है। थोड़ा सा पानी डालेंगे, बहुत थोड़ा सा पानी डालना है क्योंकि कीमे में से भी पानी छूटेगा तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा और हमें बहुत ज़्यादा पकाना पड़ जाएगा सुखाने तक। तो पानी बहुत थोड़ा सा डालना है। मैंने यहाँ पर एक छोटा सा कप था जिसे मैंने आधा कप ही डाला है पानी। और फिर इसे हमने इस तरह से बॉईल आने लगे जब ढक्कन को ढक देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर हमने इसे पका लेना है इसका पानी सुखाने तक। देखिए इसका पानी अच्छे से सूख गया है, बिल्कुल पानी इसमें नज़र नहीं आ रहा है। अब यहाँ पर हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद में इसे मिक्सर जार में डालना है और इसे पीस लेना है। तो इस तरह से पीस लेंगे। इसे पीसने के बाद मैंने बॉल में निकाल लिया है एक। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे जिसमें मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है और आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चम्मच चाट मसाला पाउडर डालेंगे, एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे और एक चम्मच ही हमने इसमें गरम मसाला पाउडर डालना है, एक चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और साथ ही हम इसमें डालेंगे दो आलू को बॉईल करके ग्रेट करके हमें इसमें डालना है। तो इसे मैश करके नहीं डालेंगे, इसमें हमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं आनी चाहिए, इसलिए हमने इसे बारीक ग्रेटर में ग्रेट करके डालना है। खूब सारा हरा धनिया डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डालेंगे। इसमें हमने आलू डाला है तो आलू के लिए हमने थोड़ा सा नमक इसमें ऐड करना है। अब इसमें हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है, खूब अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। मिक्सिंग इसकी बहुत अच्छी होनी चाहिए, सब तरफ मसाला बराबर होना चाहिए। और यहाँ पर मैंने आधा कप ब्रेड क्रम्ब भी डाल दिया है, ये तीन चम्मच जितना होगा। ब्रेड क्रम्ब डालने के बाद हमने इसे फिर से एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। इससे क्या होगा ना, बहुत अच्छी से बाइंडिंग रहेगी। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो मिक्सचर है बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है और यहाँ पर ये रेडी हो गया है। अब एक ज़िप लॉक बैग ले लेंगे और इसमें सारा जो हमने हमारा कीमा है बनाया रेडी किया हुआ, तो वो इसमें हमने पूरा डाल देना है। सारा इसमें हम डाल देंगे, सारा कीमा हमने इसमें डाल देना है। और फिर उसके बाद हम इसे अच्छे से लेवल करेंगे। तो अगर आप इस तरह से नहीं बनाना चाहते हैं तो आप हाथों से ही इसे नगेट के शेप दें और फिर इसे फ्राई कर लें। तो यहाँ पर मैं इसे इस तरह से पूरा मैंने इसमें डाल दिया है और अब इसे इस तरह से दबा दबा कर अच्छे से इसका शेप देना है। सब तरफ अच्छे से यकसा करेंगे, हर तरफ बराबर होना चाहिए, कहीं कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए कि कहीं मोटा हो और कहीं पतला सा हो, तो बराबर यकसा होना चाहिए सब तरफ। और ये देखिए हमारा जो रेडी हो गया है, ऐसे हमने एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है। अगर आपको जल्दी है तो आप आधे घंटे के लिए फ्रीज़र में से रख दें और फिर या तो फिर इसे आप एक घंटे के लिए नीचे फ्रिज में रख दें। और ये देखिए इस तरह से बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा फ्रिज में रखेंगे तो। अब इसे हम कट कर लेंगे। तो यहाँ पर पहले मैं इसके इसके स्क्वायर पीस में कट कर रही हूँ।
आप इसे मनचाही शेप में अपने कट कर सकते हैं। इस तरह से हम बनाते हैं ना तो बहुत ही परफेक्ट एक ही साइज़ के बनते हैं और एक जैसे बनते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, वरना आप इसे हाथों से भी बना सकते हैं। और ये देखिए इस तरह के चौकोन पीस बनकर तैयार हुए हैं। तो ये अभी बहुत ही बड़े हैं तो मैं क्या करूँगी, इसके भी बीच में से दो हिस्से करूँगी। इस तरह से सारे पीसेस हमने, सारे जो स्क्वायर पीस है उसको हमने इस तरह से दो पीस में कट कर लेना है और इसे साइड से इसे अच्छे से चिकना कर देंगे। और देखिए इस तरह से मैंने सारे बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब एक अंडा लेंगे और अंडे को बहुत ज़्यादा फेंटना है, फेंट कर एकदम पतला कर लेना है। और यहाँ पर मैंने ब्रेड क्रम भी ले लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक एक नगेट्स को उठाएंगे और इसे अंडे में डिप करेंगे और फिर इसके बाद इसे हमने ब्रेड क्रम में रखना है। ब्रेड क्रम में इसे हमने अच्छे से कोट करना है और फिर इसे हमने एक प्लेट में रखते जाना है। देखिए इस तरीके से सारे हमने नगेट्स बनाकर रेडी कर लेने हैं। पहले हम बनाकर रख लेंगे, फिर उसके बाद फटाफट से इसे फ्राई करेंगे। इसे बनाकर आप फ्रीज़ करके भी रख सकते हैं जिपलॉक बैग में, और जब भी आपका जी चाहे आप इसे निकालें और फ्राई करके खा सकते हैं। और आप इसे बनाकर इस तरह से फ्रिज में भी रख सकते हैं। इसे बनाकर आपने फ्रिज में रख देना है और जब खाना खाने का वक्त हो तो आपने इसे फटाफट से ऑयल में फ्राई करना है और गरम-गरम खाने के साथ में इसे आपने सर्व करना है। तो यहाँ पर हमने इसे फ्राई कर लेना है। मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे क्योंकि इसे हमने पकाना नहीं है, ये बिल्कुल पका हुआ है, बस हमें इसे अच्छा से क्रिस्पी बनाना है। तो मीडियम टू हाई फ्लेम करके हमने इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। अच्छा सा कलर आने देंगे, दो से तीन बार उलट पलट कर लेंगे। और ये देखिए खूब अच्छा सा कलर आ गया है, गोल्डन सा। तो अब इसे निकाल लेते हैं और बहुत अच्छे क्रिस्पी भी लग रहे हैं, तो इसे निकाल लेंगे। और जब आप इसे गरम गरम खाएंगे ना तो बहुत ही क्रिस्पी लगती है ये। थोड़ी देर के बाद ये थोड़े नरम पड़ जाएंगे, इसलिए आप इसे गर्मा गर्म खाएं। और ये देखिए हमारा स्टार्टर बनकर रेडी हो गया है। और कभी अगर आपके ये आपने पहले फ्राई कर लिया है, थोड़े ठंडे हो गए हैं, तो आप इसे फटाफट से ओवन में डालकर गर्म करके इसे खा सकते हैं। तो ये देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी बीफ का नगेट्स बनकर तैयार हो गया है। एज अ स्टार्टर इसे आप ट्राई कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा ये। तो फ्रेंड्स उम्मीद है रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।